हेलो स्टूडेंट्स, देखिए <clears throat> जब से जेई मेंस का रिज़ल्ट आया है 11 सितंबर रात करीबन एक बजे रिज़ल्ट आया है, आपको पता है, तब से ही सारे बच्चे ये बात जानना चाह रहे हैं कि किस रैंक के स्टूडेंट्स को NIT की काउंसलिंग में, IIIT की काउंसलिंग में और ये जीएसएफटीएस की काउंसलिंग में बैठने मिलेगा। तो देखिए सभी को बैठने मिलेगा, कोई डाउट क्रिएट नहीं करें। जितने भी लोगों ने जेई मेंस का एग्ज़ाम दिया है सभी को ध्यान से सुने, कोई भी रैंक हो आपकी, कोई मतलब नहीं उससे, आपको NIT, IIIT में जीएसएफटी की काउंसलिंग में बैठने मिलेगा। अच्छा, एक और महत्वपूर्ण चीज़ बता दें, लास्ट ईयर रूल था NIT का कि जिसके परसेंटेज 75% से ज़्यादा हो उनको ही एडमिशन मिलेगा। वो रूल भी इस बार ख़त्म कर दिया गया, यानी इस बार आपका ट्वेल्थ का परसेंटेज का भी कोई दिक्कत नहीं है, बस आपने जेई मेंस का पेपर दिया हो और आपकी कोई रैंक आई हो, आपको इस काउंसलिंग में बैठने मिलेगा। अच्छा, अब अगर इसमें दो काउंसलिंग होती है, एक JoSAA की होगी, एक CSAB की काउंसलिंग होगी। CSAB की काउंसलिंग देख सकते हैं आप, ये CSAB की काउंसलिंग में इसके बाद होती है, स्पॉट राउंड कहते हैं आप। स्पॉट राउंड में बस इतनी दिक्कत होती है कि जो भी कॉलेज आपको मिलता है उसमें जाके आपको एडमिशन लेना पड़ता है और फीस भरनी पड़ती है, अदरवाइज वो कैंसिल हो जाता है, इसमें ये रहता है। तो JoSAA की काउंसलिंग में आपने पार्टिसिपेट किया, आपको कोई कॉलेज मिला, आपको पसंद नहीं आया, वो तो आपको मिला ही रहेगा। आप अगर CSAB की काउंसलिंग में गए नेक्स्ट, तो जो पहले आपको JoSAA में मिला वो मिला रहेगा, इसमें अगर बेटर मिल जाए तो आप चले जाओ, नहीं तो पिछले वाला ले लो, कोई दिक्कत नहीं है इस तरीके की। और इस बार एक और नया रूल आ गया, एक तो ये 75 परसेंटाइल का जो क्राइटेरिया है, परसेंटेज का क्राइटेरिया है, वो हटा दिया गया। दूसरा रूल ये आ गया कि आप फीस एक ही बार जमा करने, अगर आप JoSAA की काउंसलिंग में जमा कर दी तो CSAB में आपको वही फीस ट्रांसफ़र हो जाएगी, वो दिक्कत भी अब नहीं रहेगी। चलिए, तो क्लियर हो गया होगा सभी को कि सभी लोग, जितने भी लोगों ने जेई मेंस का एग्जाम दिया है, काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करेंगे। अब आगे की बात आती है। पहली चीज़ ये है कि जितने भी लोगों का जेई मेंस क्वालिफाई हो गया है, सबको एडवांस का एग्ज़ाम देना है पक्का, किसी को भी उसमें एब्सेंट नहीं रहना। आपने अगर साल भर तैयारी की है नहीं की है, उससे कोई मतलब नहीं है। दूसरी चीज़, दूसरी चीज़ आपको ये महत्वपूर्ण चीज़ ध्यान रखनी है कि काउंसलिंग से आपको क्या मिल रहा है, ये सब हम लोग आपको बता रहे हैं। इसके लिए लाइव सेशन भी कर रहे हैं और व्हाट्सएप पे भी रिप्लाई कर रहे हैं पीडीएफ बना के। तो आप हमें अपनी डिटेल भेज दें, रैंक भेज दें, कैटेगरी भेज दें, दोनों रैंक भेजें, all India rank, category rank और home state, ठीक है। इन सारी चीज़ों के बेसिस पे आपको बताया जाए आपको क्या मिलेगा। अच्छा, एक और महत्वपूर्ण चीज़, इसके अलावा एक तीसरी काउंसलिंग भी होगी जो आपके स्टेट में होती है।
तो वहाँ पे भी आप पार्टिसिपेट करेंगे। जैसे मान लीजिए आप राजस्थान स्टेट से हैं तो राजस्थान स्टेट की काउंसलिंग होती है, दिल्ली स्टेट से हैं तो दिल्ली की काउंसलिंग होती है। अच्छा, और प्राइवेट कॉलेज के लिए आप दूसरे स्टेट की काउंसलिंग में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो आपके पास बहुत सारे मौके हैं कॉलेज मिलने के, और आप कैसा कॉलेज चाहते हैं, कौन सी ब्रांच चाहते हैं, इस तरीके से आपको लेना है। एक और महत्वपूर्ण चीज़ है, हमारा ये काउंसलिंग का जो हेल्प डेस्क चल रही है ये बिल्कुल फ्री ऑफ द कॉस्ट है, ये आप ध्यान रखें। चलिए, ओके।